अगर आप भी चाहते हो मेकअप में आप यहाँ से यहाँ तक पहुँचे तो पूरा वीडियो बिल्कुल भी मिस मत कीजिए और स्किप किए बिना आप देख लेना। तो विदाउट मच डिले शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें लगेगा एक प्राइमर। ये एक मेकअप का प्रोडक्ट है जो सबसे पहले हम यूज़ करते हैं मेकअप में। तो प्राइमर अलग अलग वैरायटीज़ में अवेलेबल हैं। इसे हमें बहुत कम क्वांटिटी में लेकर ओवरऑल चेहरे पे लगाना होता है। ये आप स्पेशली इसीलिए यूज़ करते हो ताकि आपका जो भी प्रोडक्ट आप इसके बाद यूज़ करोगे वो आपके चेहरे के अंदर ना जाए, क्योंकि हम सब जानते हैं मेकअप या कॉस्मेटिक केमिकल से भरा हुआ प्रोडक्ट होता है, तो ये आपकी स्किन में अंदर घुसकर या स्किन के अंदर पेनिट्रेट कर कर ज़्यादा ख़राब ना करे अपने स्किन के लिए। तो ये एक बैरियर का काम भी करेगा, साथ ही साथ आपका जो मेकअप है वो लॉन्ग लास्टिंग भी बनाएगा। तो प्राइमर बिल्कुल भी स्किप आप मत करिएगा। तो इसको एक बार अप्लाई करने के बाद बिल्कुल हल्के हाथों से थपथपा के इसको बस आप डिपॉजिट करके छोड़ देना। कुछ एक मिनट आप इसे दे देना और फिर आप अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाना है आपने। अब यहाँ पे है कलर करेक्शन, जो कि स्टेप टू है। ये तभी इंपॉर्टेंट है अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे, डार्क सर्कल्स या कोई भी मार्क्स इस तरीके से हो, तो उसे कलर करेक्ट करने के बाद ही या उसे करेक्ट करने के बाद ही हम फाउंडेशन तक जाते हैं। तो इसके लिए मैंने आपने देखा होगा एक ऑरेंज कलर का कोई प्रोडक्ट लिया है, इसे ऑरेंज कलर करेक्टर कहते हैं। एक 90% इंडियन स्किन के लिए यही कलर सबसे ज़्यादा जाता है। तो अगर आपका डेप्थ जो है या फिर जो डार्कनेस है वो चाहे कितना भी डीप हो या लाइट भी हो, ऑरेंज कलर करेक्टर से आपका काम बिल्कुल भी हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे आपने देखा होगा मैंने बहुत बिल्कुल भी एक ड्रॉप लेकर उसको अपने फिंगर्स में पहले स्प्रेड किया और जहाँ कहीं पे भी मुझे डार्कनेस है वहाँ पे बस मैं उसे अप्लाई कर कर स्प्रेड कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं इस स्टेप के लिए आपने कोई ब्रश या स्पंज यूज़ करे, बट अगर आपको कंफर्टेबल हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। प्रेफरेबली अगर फिंगर से कर सकते हो तो ज़्यादा अच्छा है ताकि अच्छे से वो स्प्रेड हो जाए। तो जहाँ कहीं पे भी आपको डार्कनेस होगा वहाँ पे इस प्रोडक्ट को आपने पिक करना है और अप्लाई करना है। अब एक बार ये हो जाए तो आपको इसके साथ दिखा होगा कि मैंने एक येलो कलर या बेज कलर सा एक प्रोडक्ट यूज़ किया था। वो एक कंसीलर है जो कि एग्जैक्टली मेरे स्किन टोन से मैच करता है। एक्चुअली जब कभी भी आप एक कलर करेक्टर अप्लाई करते हो अपने स्किन पर, स्पेशली डार्कनेस कवर करने के लिए, उसके बाद अगर आप डायरेक्टली फाउंडेशन लगाओगे तो पॉसिबिलिटी है कि वो आपके फाउंडेशन के साथ मिक्स होकर आपका फाउंडेशन कुछ ऑरेंजिश दिखेगा। तो इसके लिए आपको उसको पहले एक ऐसे कलर में लाना पड़ता है या कन्वर्ट या न्यूट्रलाइज करना पड़ता है जो आपके फाउंडेशन के साथ मिक्स होकर ऑरेंजिश ना दिखे। इसके लिए हमें एक कंसीलर यूज़ करना होता है और वो कंसीलर एग्जैक्टली हमारे स्किन के कलर से मैच होना चाहिए। तो यहाँ पे जो दूसरा कलर आपने देखा होगा वो मेरे स्किन टोन से एग्जैक्टली मैच होने वाला कंसीलर है, जो कि मैं इस ऑरेंज करेक्टर के ऊपर लगाने वाली हूँ। पूरे चेहरे पे नहीं, एग्जैक्टली जहाँ कहीं पे भी करेक्टर मैंने लगाया है, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, जैसे मैंने यहाँ पे करेक्टर पिक किया था उसी तरह इसको भी मैंने पिक कर कर मैंने बस उस एरिया के ऊपर अप्लाई करना है ताकि वो जो ऑरेंजिश वाला पार्ट है या जो एरिया है वो न्यूट्रलाइज हो जाए या ऑलमोस्ट हमारे स्किन कलर के पास में वो आ जाए। तो आपको जैसे ही दिख रहा होगा, जैसे जैसे मैं उसे अप्लाई कर रही हूँ वो ऑरेंज बहुत ज़्यादा हल्का हल्का होकर एकदम ऑलमोस्ट स्किन कलर के साथ मैच हो रहा है। तो याद रखना इसके लिए आपने एग्जैक्टली अपनी कलर का कंसीलर चूज़ करना है, ना कि डीपर या ना लाइटर कलर।
तो इसी तरह मैं इसे ओवरऑल अपने चेहरे पे जहाँ कहीं पे भी ऑरेंजिश कलर अप्लाई किया है वहाँ पे अप्लाई करके आपको एक बार दिखा देती हूँ। तो पूरा एप्लीकेशन के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखता है। अब हमारा लास्ट स्टेप लास्ट स्टेप करिए अब हमारा जो अगला स्टेप है वो है फाउंडेशन। तो एक बार पूरा करेक्शन हो जाए तो आप उसके ऊपर डायरेक्टली फाउंडेशन अप्लाई कर सकती हो। यहाँ मैंने अपनी एग्जैक्ट शेड का फाउंडेशन लिया है लैक्मे का, जो कि 360 न्यूट्रल चेस्टनट है। और इसे आपको दिख रहा होगा मैं एक ब्रश के हेल्प से पिक करके कुछ घुमा घुमा के या सर्कुलर मोशन में अप्लाई कर रही हूँ। यूजुअली आपने देखा होगा इसको लोग स्पंज के थ्रू हेल्प से भी लगाते हैं। अब आपके अब आप मेरे चेहरे पर अगर देखोगे तो बहुत सारे छोटे छोटे पोर्स या छोटे छोटे गड्ढे इस तरीके का स्किन है मेरा। ये मेरे चेहरे पे ओवरऑल बहुत सारा एरिया ऐसा ही है। तो ऐसे स्किन को टेक्सचर्ड स्किन कहा जाता है। तो अगर आपका स्किन भी कुछ ऐसा है, ऊबड़ खाबड़ सा है, प्लेन बिल्कुल भी ना हो, तो कोशिश करें आप फाउंडेशन ब्रश का यूज़ करें, ना कि ब्यूटी स्पंज। ब्यूटी स्पंज से भी आप काम कर सकते हो, लेकिन इस तरीके का जो ब्रश होता है उसके जो ब्रशेज़ का जो हेयर होता है वो एकदम कॉम्पैक्ट या क्लोजअप आई होता है। इससे क्या होगा, आप जब अप्लाई करोगे और इस तरह सर्कुलर मोशन में अप्लाई करोगे तो सिर्फ बाहरी या ऊपरी सरफेस नहीं बल्कि जो छोटे छोटे से गड्ढे हमारे थोड़े बहुत दिख रहे हैं वो भी कवर हो जाएंगे। तो इससे जो आपका फाउंडेशन एप्लीकेशन होगा वो इवन रहेगा। तो कोशिश करें आप इस तरीके का एक अच्छा फाउंडेशन ब्रश में आप इन्वेस्ट करें। जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है दिस इज़ फ्रॉम मार्स। ये एक ब्रशेस का सेट है, आपको अकेला या इंडिविजुअली भी ये ब्रशेस अवेलेबल हो जाएंगे। तो इस तरीके से ओवरऑल मैंने अपने चेहरे पे इसे इसी तरह अप्लाई किया है, हल्के हाथों से बस घुमा घुमा के हमें इसे अप्लाई करना है। तो आपको दिख रहा होगा कि गड्ढे बंद नहीं हो जाते हमारे चेहरे के, लेकिन काफ़ी हद तक जो फाउंडेशन है वो इवनली लग जाता लग जाता है और पैचेस नहीं दिखते। अब ये वही कंसीलर है जो हमने यूज़ किया था हमारे करेक्टर के साथ। पूरा एरिया हम लोगों ने कवर कर लिया, लेकिन इसके बाद अगर आपको लगता है कि कहीं चेहरे पे थोड़ा सा टायर्डनेस फील हो रहा है या थोड़ा सा डिम है, आपका चेहरा आप हाईलाइट भी कर सकती हो। तो ये आता है अगला स्टेप आफ्टर फाउंडेशन, जो कि है हाईलाइटिंग। इसके लिए कुछ लोग थोड़ा सा अपनी शेड से एक या दो शेड लाइटर फाउंडे कंसीलर भी यूज़ करते हैं, या फिर अपना एग्जैक्ट फाउंड कंसीलर भी आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपको हाईलाइटिंग चाहिए लेकिन अपनी फाउंडेशन कलर से बहुत अलग नहीं चाहिए, एग्जैक्टली उसके साथ मैच होने वाला चाहिए, तो आप अपना ही कलर का ले सकते हो या फिर एक या दो शेड लाइटर भी आप ले सकते हो। तो इस तरीके से मैंने इस कंसीलर को लिया और उसको कुछ पर्टिकुलर एरियाज़ में लगाया है जहाँ हमें हाईलाइटिंग करना होता है, जैसे आँखों के नीचे का एरिया हो गया, नोज़ के ब्रिज का एरिया, क्यूपिड बो या फिर लिप्स के ऊपर का जो पार्ट है उस वहाँ पे, चिन एरिया जहाँ पे मैं अभी फ़िलहाल लगा रही हूँ, चीक, चिन और फोरहेड का एरिया, ये सारे एरियाज़ में आप हाईलाइटिंग कर सकती हो जहाँ से आपका जो फेस है वो थोड़ा और हाईलाइटेड और क्या कहते हैं यूथफुल दिखेगा। थोड़ा सा डर तो लग रहा होगा है ना देख के, और बिल्कुल भी घबराए मत। हम इसे ब्लेंड करने के बाद एकदम हमारी स्किन के साथ ये ब्लेंड होगा, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि यहाँ मैंने एग्जैक्टली मेरे कलर का चूज़ किया है, तो आपको भी यही करना है। अगर आपको बहुत अलग कलर नहीं चाहिए या फिर हाईलाइटिंग बहुत ही हैवी ना चाहिए हो तो आप एग्जैक्टली अपने कलर का ही कंसीलर यूज़ कर सकती हूँ। अगेन क्योंकि मेरा स्किन टेक्सचर्ड है, मैंने एक ब्रश का इस्तेमाल किया है, नहीं कि स्पंज का। तो बस मैंने ब्रश लिया और जैसे मैंने फाउंडेशन को ब्लेंड किया था बस उसी तरह अपना कंसीलर भी मैं कर रही हूँ ब्लेंड।
जैसे आपको दिख रहा होगा सर्कुलर मोशन में इसको बस मैं ब्लेंड कर रही हूँ। ओवरऑल ब्लेंडिंग के बाद ये कैसे दिखेगा ये मैं आपको बताती हूँ। तो आपको दिख रहा होगा जैसे हमने उसको ब्लेंड कर दिया एक साइड में वो एरिया अच्छे से हाईलाइटेड दिख रहा है। सो दैट्स इट. एक बार वो हो जाए तो हमारा अगला स्टेप होता है कॉन्टोरिंग। अब ये कॉन्टोरिंग के लिए सबसे पहले आप देख लीजिए मैंने इसे किया कैसा है। अब जैसे हम लोग दो फिंगर का एक गैप अपने लिप्स के वहाँ से रखते हैं और अपने कान के ऊपर के हिस्से से एक लाइन नीचे की तरफ लिप्स की तरफ ड्रॉ करते हैं, तो इसी से एक स्ट्रक्चर हमारे चेहरे पे बनता है। कॉन्टोरिंग का मेन काम भी यही है, ये अपने चेहरे को कट करना या फिर आप बोल सकते हो बिना सर्जिकल या सर्जरी करके अपने चेहरे को हम लोग एक शेप जो क्रिएट करते हैं वही है कॉन्टोरिंग का काम। ये इसके लिए हमेशा आप एक कॉन्टोर स्टिक ईजिली अवेलेबल होता है, कॉन्टोर पैलेट्स अवेलेबल होते हैं, पाउडर फॉर्म में भी आपको ये मिलता है। हो सके तो आप क्रीम या लिक्विड ही लें, क्योंकि जब हमने फाउंडेशन अप्लाई किया है तो ऑलरेडी वो लिक्विड या क्रीम फॉर्म में होता है, तो उसके ऊपर कंफर्टेबल यही होता है कि आप क्रीम से काम करें। तो एक बार हमने वो अप्लाई करना है। ये वो सारे एरियाज़ को आपके चेहरे को डिफ़ाइन करेगा, डिफ़ाइन से ज़्यादा कि कट करेगा उस एरियाज़ को, स्पेशली एक सेपरेशन देगा जहाँ पे हमारा नेचुरल बोन स्ट्रक्चर है, जैसे कि हमारा जो चीक एरिया है, नाक का जो ब्रिज है या चिन एरिया है, वहाँ सब आपको ये अप्लाई करना है और इसे स्प्रेड नहीं करना, बल्कि डैब करके जहाँ पे लगाया है वहीं पे आपको इसको डैब करके ब्लेंड करना है। जैसे नोज़ एरिया पे भी आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे मैंने स्पंज से इसको एक बार दबा दबा के उस एरिया में अच्छे से डिपॉजिट कर दिया है और बस मैं उसको ब्लेंड करके एक्स्ट्रा प्रोडक्ट को हल्के हाथों से ब्लेंड कर रही हूँ। इसको आपको बिल्कुल भी फैलाना नहीं है, नहीं तो पूरा आपका चेहरा जो है वो डार्किश हो जाएगा, सारी मेहनत आपके पानी में चली जाएगी। तो इसी तरह जहाँ पे भी अप्लाई किया है वहाँ धीरे धीरे आपको ब्लेंड करके इसको बस डिपॉजिट करना है।
अब एक बार ब्लेंड हो जाए तो आपको बहुत क्लियरली दिख रहा होगा हमारे चेहरे पे एक एक बोन स्ट्रक्चर आ चुका है। तो यही है इसका काम भी। अब मैंने एक फ़ोटो भी आपको अटैच किया है, आफ्टर फाउंडेशन हमारा चेहरा कैसा फ्लैट सा दिख रहा था और आफ्टर एप्लीकेशन ऑफ कॉन्टूरिंग वो कैसे दिख रहा है। अब अब जैसे आपको दिख रहा होगा हमारा सारा क्रीम का प्रोडक्ट का काम हो चुका है, तो इसके बाद हमें इसको करना है पाउडर से सेटल। उसके लिए सबसे पहले मेरे जो व्रिंकल्स आपके आँखों के नीचे या आँखों के ऊपर होते हैं, हमें पहले उसे क्लीन कर कर वहाँ पे हम लोग पाउडर्स पहले अप्लाई करना शुरू करेंगे, क्योंकि जो कोई भी व्रिंकल्स आपके चेहरे पे होता है अब वो तो बिल्कुल भी ढकने नहीं वाले, चाहे आप कितना भी मेकअप कर लो, लेकिन हम कोशिश कर सकते हैं कि उस रिंकल के अंदर प्रोडक्ट जाके वो और ज़्यादा ख़राब ना दिखे। तो इसी के लिए हम लोगों ने उसको एक और बार ब्लेंड करना है। और उसके बाद यहाँ मैंने एक लूज़ बनाना पाउडर यूज़ किया है, आप कोई भी लूज़ पाउडर यूज़ कर सकते हो इसके लिए। और उसको बस वहाँ पर हमने अच्छा खासा एक क्वान्टिटी में लेकर उसे वहाँ पर डिपॉजिट करके क्लीन करना है। याद रखना आप इसके लिए बिल्कुल भी कॉम्पैक्ट पाउडर मत यूज़ करना, क्योंकि कॉम्पैक्ट पाउडर हैवी होता है और वो ये काम नहीं करेगा। यहाँ हमने इसे सेट करना है। कॉम्पैक्ट पाउडर में एक आ, क्या कहते हैं, कंपोजिशन होता है जो कि बहुत हैवी होता है और वो और आपका वहाँ पे रिंकल्स को उठ के दिखाएगा। तो कोशिश करना आप वो कॉम्पैक्ट पाउडर से ना करें। आप चाहिए तो बेबी पाउडर भी अप्लाई कर सकते हो। जहाँ कहीं पे भी हमने हाईलाइटिंग किया था, कॉन्टोरिंग जहाँ हमने किया है वहाँ छोड़ के बाकी सब एरियाज़ में हमें इसे अप्लाई कर कर एक्स्ट्रा को हमने ब्रश से इस तरीके से डस्ट ऑफ करके निकाल देना है।
अब एक बार ये हो जाए तो आपको दिख रहा होगा कि जो कोई भी हम लोगों ने पाउडर से सेट किया है वो चेहरा का वो हिस्सा काफ़ी मैट है। अब मैंने एक पिंक कलर का ब्लश यहाँ पे पिक कर लिया है जो कि पाउडर ब्लश है, और एक ब्रश के हेल्प से ठीक हमने जहाँ कॉन्टोरिंग चीक पे किया था उसी के ऊपर मैंने ये अप्लाई किया है। अगेन आपने देखा होगा इसे मैं सिर्फ स्प्रेड नहीं कर रही बल्कि एकदम हल्के हाथों से दबा दबा के लगा रही हूँ। अगर आपका टेक्सचर्ड स्किन है तो इसी तरह आपने अपना ब्लश अप्लाई करना है, खींच खींच के बिल्कुल भी मत लगाना क्योंकि इससे बेस भी डिस्टर्ब हो जाएगा और क्योंकि आपका टेक्सचर्ड स्किन है तो वो डिस्टर्ब भी हो जाएगा और सारा कुछ आपका मेहनत पानी में चले जाएगा। तो आपको अभी दिख रहा होगा इस तरह लगाने के बाद भी जो ब्लश है वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा कि हमने बाहर से डिपॉजिट किया, एक इनरली ब्रश, एक ब्लश सा दिख रहा है, अंदर ही ऐसा लग रहा है एक अंदर से ब्लश आया हुआ है, राइट। तो बस इसको हमें अब अप्लाई करने के बाद कर देना है सेटिंग स्प्रे से सेट। यहाँ मैंने यूज़ किया है एन वाई बी का डी ओ ई सेटिंग मिस्ट। आप कोई भी सेटिंग स्प्रे यूज़ कर सकते हो, इससे आपने जो कुछ भी प्रोडक्ट अब तक लगा कर रखा है वो सेट हो जाएगा। अब इसके बाद आप अपना आईब्रोज़ कर सकते हो, क्योंकि मेरे आईब्रोज़ अच्छे खासे थिक है तो ये सेटिंग स्प्रे जो है वो सूखने से पहले मैं इस तरीके का एक ब्रश लेकर उसको अच्छे से बस एक बार चला रही हूँ ताकि सेटिंग स्प्रे के सेटिंग स्प्रे जैसे ही ड्राई हो जाएगा उसके साथ आईब्रोज़ भी उसके साथ सेट हो जाएंगे। इस तरीके से भी आप कर सकते हो या फिर आप इसको ड्रॉ भी कर लेना, लेकिन सेटिंग स्प्रे को अच्छे से ड्राई होने के बाद। अब यहाँ पे जब चेहरा हल्का सा गीला या थोड़ा बहुत गीला होगा तब मैंने लेना है हाइलाइटर, और हाईलाइटिंग के लिए जो भी प्रोडक्ट है वो मैं ब्रश से लेकर वो सारे एरियाज़ जहाँ पे नेचुरली जब आप लाइट को एक्सपोज होते हो या सनलाइट हिट करता है तो जहाँ कहीं भी, भी अपने चेहरे पे हल्की फुल्की जो चमक होती है उसको हम लोग हाईलाइट करते हैं, क्योंकि फाउंडेशन और ये क्रीम प्रोडक्ट्स के बाद वो सब बैठ बैठ सा जाता है, तो उसको हम बस फिर से हमारे चेहरे पे लेकर आने का काम कर रहे हैं। तो वो हमने सारे वो एरियाज़ में अप्लाई कर लिया। ये हम आंखों के इनर कॉर्नर और आईब्रोज़ के नीचे भी लगाते हैं। आपको दिख रहा होगा लगाने से पहले ही वहाँ पे एक नेचुरल एक लाइटिंग सा आपको दिख रहा था, तो बस हम वही चीज़ को थोड़ा बहुत हाईलाइट करके फिर से कर रहे हैं। तो एक बार ये हो जाए तो लास्टली मैं यहाँ पे अपना जो लिप है उसको लाइन कर रही हूँ। एक डार्क ब्राउन कलर मैंने लिया है और इसको मैं एक बार अप्लाई कर लूँ बॉर्डर पे, फिर इस तरह लिप्स को प्रेस कर कर उसको मैं अंदर की तरफ ले जा रही हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा कलर मैं अभी जो लगा रही हूँ जो कि एक पिंक कलर का है वो बहुत अलग सा ना दिखे, उसके साथ ब्लेंड हो जाए। और एक्स्ट्रा को मैं इस तरीके से हमेशा टिश्यू पे कर देती हूँ अप्लाई, और यहाँ पे बस मैंने ग्लॉस लगा के अब फाइनली हमें इसको एक और बार सेटिंग मिस्ट के साथ करना है फिक्स, और उसके बाद ये लुक कुछ इस तरीके से आया है। I hope this was helpful. अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा बहुत भी कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना कि आपको किस तरीके के वीडियोज़ और इन फ्यूचर चाहिए। Thank you so much.